हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? होपफुली कि अच्छे होंगे। पिछले टर्म पे, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने क्लास किया था, जब हमने आपको बताया था मोल क्या होता है और मोल फ्रैक्शन, और उनके न्यूमेरिकल लगाना हमने सीख लिया था। जो लोग अगर ये चीज़ नहीं देखे हैं तो मैं गुजारिश करता हूँ पहले वो इसी वीडियो के लिंक में वो वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप जाके उसको देख लीजिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। प्यारे बच्चों, आज मोल में ही एक नई टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, जिसका मतलब है, जिसका नाम है पार्ट पर मिलियन। क्या होता है पार्ट पर मिलियन? जब सल्यूट वेरी ट्रेस अमाउंट में होता है, जब सल्यूट वेरी ट्रेस अमाउंट में, बहुत लिटिल अमाउंट में होता है, तो उसे पीपीएम में मेजर किया जाता है। जैसे आप जानते हो एयर पॉल्यूशन वगैरह हैं, ये पीपीएम में ही मेजर किए जाते हैं। तो आइए इसके फार्मूले क्या होते हैं जरा देखते हैं। प्यारे बच्चों, पीपीएम का मतलब होता है पार्ट पर मिलियन, और बताया ये जाता है when solute is present in very trace amount, that means very little amount, तो आप इसको कुछ इस तरीके से बताएंगे, amount of, amount of solute, जरा ध्यान से देखिएगा, amount of solute upon amount of, amount of आपके पास क्या हुआ करता है सोल्यूशन इनटू आपके पास होता है टेन की पावर सिक्स। तो देख लीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, सल्यूट बहुत कम अमाउंट में जब रहेंगे तो उसे पीपीएम में कंसीडर किया जाता है। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन मेकर ये कहता है, suppose that we having a question in a toothpaste five in, ऐसे कह रहे हैं, in a five hundred gram of toothpaste point five gram fluorine ion are present. फिर से बोल देता हूं, in 500 gram of toothpaste point five gram fluorine ion are present, then calculate ppm, concentration को कैलकुलेट करना है। तो देखिए जरा ध्यान से देखिएगा, आपके पास क्या होगा बच्चों, सल्यूट ये कम वाला है, तो पीपीएम निकालने के लिए क्या करें, सल्यूट यानी कि पॉइंट फाइव पूरे सोल्यूशन में आपके पास, ये आपके पास सोल्यूशन से डिवाइड किया, कहा गया पॉइंट फाइव, अ, ग्राम आपके पास फ्लोरीन आयन है, इंटू टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसको आप सॉल्व कर लीजिए। टेन की पावर सिक्स को आप ऐसे भी लिख सकते हो बच्चों कि आपके पास क्या लिखा है, पॉइंट फाइव अपान क्या कर लो यहाँ पे फाइव हंड्रेड कर दो और इसको मल्टीप्लाई कर लो बेटा एक, इस तरह से आप मल्टीप्लाई कर लो। तो देखिए आपके पास क्या हो सकता है, यहाँ से डिसमल को हटाने के लिए एक जीरो से आप कैंसिल कर लो, एक जीरो से एक जीरो गया, एक जीरो से एक, तो फाइव वन जा फाइव, तो आपके पास डायरेक्टली आप यहाँ पे आंसर रिपोर्ट कर सकते हैं वन टू थ्री, ये आपके पास पीपीएम हो जाएगा पार्ट पर मिलियन। मतलब बताया ये जाता है पार्ट पर मिलियन वह चीज होगा, आप ये कह सकते हो कि जब सल्यूट बहुत कम अमाउंट में है, तो इसे पीपीएम कंसंट्रेशन में कंसीडर किया जाता है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। और कुछ क्वेश्चन अगर हमारे पास है, suppose that we having another question, मान लीजिए मेरे पास कोई क्वेश्चन और है जिसमें ये कहा जा रहा है calculate PPM concentration of 10% NaOH का निकालना है डियर स्टूडेंट, 10% NaOH। तो पूरा सोल्यूशन कितना होता है? 100% का पूरा सोल्यूशन जो होता है 100% का आप जानते हो बच्चों। तो आपके पास देखो 10% का मतलब यहाँ पे 10 ग्राम है, 10% का मतलब आप यहाँ पे लिख सकते हो 10% का आपके पास मतलब होता है 10 ग्राम, यानी कि आपके पास क्या है पूरा 100 ग्राम में पूरा सोल्यूशन 100 ग्राम का है, उसमें 10% NaOH है। तो आप इसका आप पीपीएम निकालना चाहें तो क्या निकालेंगे बच्चों, देखो 10 अपान 100 इंटू आप मल्टीप्लाई कर दो 10 की पावर 6 पे, ठीक है, 10 की पावर 6 से मल्टीप्लाई करो, आपके पास क्या होगा, ये जीरो कट गया, आंसर आप यहाँ पे क्या करेंगे कैलकुलेशन मारे, आंसर आ जाएगा। तो इतना इजी होता है कि आप बड़े आसानी से इसको आप कैलकुलेट कर सकते हो बच्चों, ठीक है। तो पीपीएम कंसंट्रेशन, पीपीएम जो होता है पार्ट पर मिलियन बात करी जाती है, इसको जो है आप एक बात याद रखें, एयर पॉल्यूशन वगैरह मेजर किया जाता है। अगर बच्चों देखो, अगर आपके पास यही पीपीबी दे दिया जाता, पीपीबी दे दिया जाता तो इसे पार्ट पर बिलियन कहा जाता। कुछ नहीं, यहाँ पे 10 की पावर 6 की जगह बच्चों आपके पास 10 की पावर 9 हो जाता, बाकी सारा फार्मूला सेम हो जाएगा। अमाउंट ऑफ, जरा ध्यान से देखिएगा, अमाउंट ऑफ सल्यूट अपान क्या हुआ करेगा, amount of, amount of solution. और यहाँ आप क्या कर दोगे बच्चों, जरा ध्यान से देखना, 10 की पावर 6 की जगह 10 की पावर 9 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसे पार्ट पर बिलियन के नाम से जाना जाएगा। <coughs> पार्ट पर मिलियन हमने कंप्लीट कर लिया, मोल हमने कंप्लीट कर लिया, मोल फ्रैक्शन कंप्लीट कर लिया। अब हम दूसरे कंसंट्रेशन टर्म की तरफ चलेंगे जिसका नाम होगा मोलैरिटी। चलिए अब बात किया करेंगे हम और आप मोलैरिटी क्या होता है, जरा ध्यान से देखिएगा और समझिएगा मेरी बातों को। अपन लोग इसे कैपिटल एम से रिप्रेजेंटेट करते हैं। मोलैरिटी क्या होता है, कहा यह जाता है number of mole of substance, number of mole of substance dissolve in 1 litre of solution known as molarity of the solution. तो फार्मूला क्या बनेगा, जरा ध्यान से देखना बच्चों। आपके पास क्या होगा, number of mole of substance, number of mole of substance, या आप लिख लेते हैं, आपके सल्यूट लिख दें, number of mole of solute upon mass of, देखिएगा सॉरी, यहाँ पे आपके पास क्या होगा, volume of solution in litre. प्यारे बच्चों हम दूसरा फार्मूला भी यूटिलाइज कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे एम इक्वल टू आप क्या लिख सकते हैं, वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट, इससे आपका मोल निकल जाएगा। अगर ये वॉल्यूम दिया है आपके पास एम एल में तो 1000 अपान आप यहाँ पे बच्चों वॉल्यूम इन एम एल लगा सकते हैं। ये भी फार्मूला आपके पास, इस पे भी रख के आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आगे की ओर बात करी जाए बच्चों my dear student, तो आप मोलरिटी Weight upon molecular weight into आपके पास क्या होगा, one upon volume in litre. अगर ये क्वेश्चन में लीटर में दिया होगा तो आप डायरेक्टली इस पे रख के आप क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। बच्चों आपके पास क्या होता है, अगर आपके पास देखिएगा जरा ध्यान से, अगर क्वेश्चन में परसेंटेज गिवन है, परसेंटेज आर गिवन, या आप ये कह लो डेंसिटी गिवन है, तो आप क्या करेंगे, मोलैरिटी का ये भी फार्मूला यूज कर सकते हैं, ten into X into D upon हुआ करेगा मॉलिक्यूलर वेट। जहां बच्चों बताया ये जाता है कि यक्स जो है, यक्स इक्वल टू परसेंटेज है, यक्स इक्वल टू परसेंटेज है और डी इक्वल टू आपके पास डेंसिटी दी गई है। यानी अगर क्वेश्चन में आपके पास डेंसिटी परसेंटेज गिवन है, ये फार्मूला यूज कर सकते हैं। और सोल्यूशन फेज में बेटा अगर वह सोल्यूशन फेज है तो M one V one equal to आप क्या यूज कर सकते हैं, एम टू we to से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इतने सारे फार्मूले हैं जो आपके पास सुटेबल, जो अच्छे लगे, जिनको रख के आपको सॉल्व कर लेना है, क्योंकि आपको आंसर जल्दी से जल्दी लाना होगा। तो देखिएगा ध्यान से देखें, ये आपके पास फार्मूला है, अगर आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम लोग आगे की ओर चलते हैं। देखें क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, देखते हैं कुछ क्वेश्चन। जैसे क्वेश्चन मेकर ये कह रहा है, सपोज that हमारे पास एक क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन ये है, कहा जा रहा है 40 ग्राम, चलिए मैं कुछ और दे देता हूँ, 80 ग्राम, सॉरी 80 ग्राम आपके पास NaOH dissolve है, 80 gram NaOH dissolve into 250 ml of the solution. Solution जरा ध्यान से देखिएगा, फिर से मैं बोल दिए देता हूँ, 80 gram NaOH dissolve in 250 ml of the solution, then find out molarity of the solution. Dear student, तो सबसे पहले आपको मैंने अभी बताए थे ml के फार्मूले में, तो मोलरिटी इक्वल टू बताया था वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट, और यहाँ आपके पास क्या था, अगर ml के केस में याद हो आपको 1000 अपान वॉल्यूम इन ml था। तो आइए इस पे रख देते हैं डायरेक्टली, आपके पास क्या हो जाएगा, वेट कितना गिवन है बच्चों, 80 दिया है, और NaOH का मॉलिक्यूलर वेट निकाल लीजिए, NaOH का इसके देखिए 23 हो जाएगा, ऑक्सीजन का 16 प्लस 1 इक्वल टू आपके पास 40 हो जाएगा। 40 से डिवाइड करेंगे और आपके पास ये हो जाएगा 1000 अपान वॉल्यूम 250 ml। Solve कर लें, देखिए आपके पास कितना हो जाएगा, ये 2 हो गया, ये आपके पास 4 बार जाएगा यानी कि 8, और इसकी यूनिट होती है मोल पर लीटर। तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से इनकी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सपोज that अपने पास कोई दूसरा क्वेश्चन दिया है, उसको भी सॉल्व करते हैं। Gram 98 gram H two S O four dissolve in, dissolve in 250 M L of the solution.
Then find out molarity of the solution. Dear student, आप जानते हैं मोलरिटी का फार्मूला होता है वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट। अगर ये एम एल में दिया है तो बच्चों आप क्या लगाओगे, ये वाला फार्मूला। यहाँ 1000 अपान आपके पास क्या होगा, वॉल्यूम इन एम एल। तो रख देते हैं वैल्यू को, आपके पास क्या होगा, वेट कितना है भाई 98 ग्राम, और मॉलिक्यूलर वेट कितना आएगा, 98 आएगा। कैसे देख लो बेटा, हाइड्रोजन का यहाँ पे आपके पास क्या है, हाइड्रोजन का 2 प्लस सल्फर का 32 प्लस ये 16 इंटू फोर इक्वल टू ये आ जाएगा 98। तो 98 यहाँ पे रख दीजिए, और यहाँ पे आपके पास क्या हो जाएगा 1000 अपान वॉल्यूम इन एम एल है भी। तो देखिए आप क्या करें, इसको कट करें, ये आपके पास हो जाएगा 1, ये आपके पास हो गया 4, तो इसका हो जाएगा आपके पास 4 मोल पर लीटर। इस तरीके से मोलरिटी के कोई भी क्वेश्चन रहेंगे आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर परसेंटेज गिवन है क्वेश्चन में, डेंसिटी दी है, तो आप ये molarity equal to ten into X into D upon molecular weight पे रख के आप सॉल्व कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास क्वेश्चन है आप इन पे रख के सॉल्व करिए, आपके सारे के सारे क्वेश्चन मोलरिटी के निकल जाएंगे। चलिए बच्चों दूसरी टॉपिक पे डिस्कशन कर लेते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, हमने पढ़ लिया है मोल, मोल फ्रैक्शन, मोलरिटी, और इससे एक रिलेटेड टॉपिक है मोलरिटी के बारे में पढ़ लेते हैं। प्यारे बच्चों, पहले मोलरिटी जो थी उसे कैपिटल एम से रिप्रेजेंटेट करा जाता था और मोलरिटी को स्मॉल एम से रिप्रेजेंटेट किया जाएगा। याद रखिएगा, मोलरिटी में मैंने बताया था number of mole of substance dissolve in 1 litre of solution. लेकिन मोलरिटी क्या होती है सुनिएगा, number of mole of solute, number of mole of solute dissolve in 1 kilogram of solvent. याद रखिएगा, यानी मोलरिटी में हमने आपको ये बताए हैं number of, number of mole of solute, number of mole of solute, और ये डिजॉल्व होया करेगा किसमें बेटा, mass of solvent, mass of solvent, solvent in KG. ये बात दिमाग में रखेंगे। मोललिटी का मतलब है number of mole of solute dissolve in mass of solvent in KG. और सल्यूट और सॉल्वेंट में आप जान ही रहे होंगे, सल्यूट का मतलब है जो कम अमाउंट में होता है, the substance which present in small amount known as solute and the substance which present in large quantity known as solvent. तो देखिएगा इसी चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिएगा मोललिटी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, weight upon molecular weight into आपके पास क्या हुआ करेगा बेटा, mass of, mass of solvent, mass of solvent in KG.
ये बात हम लिख सकते हैं यहाँ पे, जरा ध्यान से देखिएगा। वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट से मोल निकल जाएगा, सल्यूट का और मास ऑफ सॉल्वेंट केजी में रखना है। जैसे आइए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सपोज डैट हमारे पास क्वेश्चन दिया है 2.5 gram ethanoic acid, ethanoic acid C H three C O O H, 2.5 gram ethanoic acid dissolve in 75 gram of benzene. Benzene, benzene का फार्मूला आपको याद होगा, ये होता है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। एथेनोइक एसिड कहता है 2.5 gram ethanoic acid dissolve in 75 gram of benzene, ठीक है, ये भी आपके पास ग्राम में है, 2.5 gram ethanoic acid dissolve in 75 gram of benzene, find out molality. तो जरा ध्यान से देखना मेरे बच्चों, पहले तो इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो। क्यों? क्योंकि आपको क्या पड़ेगा, यहाँ पे मोल निकालना पड़ेगा। तो मॉलिक्यूलर वेट कितना हो जाएगा देखना बच्चों, 12 प्लस आपके पास यहाँ पे 3 प्लस 12 प्लस ये आपके पास 16 into two plus one equal to ये आ जाएगा 60। और वेट सल्यूट का कितना दिया भाई, कम वाला ये सल्यूट है, तो सल्यूट का वेट कितना गिवन है बेटा, 2.5 अपान क्या हो जाएगा देखिए, mass of solvent in KG, mass of solvent कितना दिया है भाई, 75 दिया है। देख लीजिएगा मास ऑफ सॉल्वेंट जो है इसको केजी में रखना है, 2.5 है, इसको केजी में कन्वर्ट करें, ये ग्राम में है तो केजी में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे 10 की पावर 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो आपके पास यहाँ से क्या हो जाएगा, mass of solvent in KG, sorry एक सेकेंड, मोलर मास, सॉरी यहाँ मिस्टेक थोड़ा सा देखिएगा, सॉरी देखिएगा, यहाँ मॉलिक्यूलर वेट आपके पास क्या हो जाएगा, ये 60 आ गया इसका मॉलिक्यूलर वेट। अब आइए जरा ध्यान से देखेंगे और समझेंगे मेरी बात को। मोलैलिटी का फार्मूला जानते हैं आप, number of mole of solute upon mass of solvent in KG. तो नंबर ऑफ मोल आपको निकालना है, पहले तो ये दिया है 2.5, पहले इसका मोल निकालिए, weight upon molecular weight into आपके पास क्या हुआ करेगा बच्चों, mass of solvent, mass of solvent in KG. जरा ध्यान से देखेंगे, ये केजी में रखना है आपको, तो आप पहले तो मोल निकाल लो, वेट कितना है 2.5 अपान मॉलिक्यूलर वेट एथेनोइक एसिड का आएगा ये 60, एथेनोइक एसिड का मॉलिक्यूलर वेट रख दिया आपके पास आ गया ये 60, वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट हो गया। अब मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है भाई, 75 ग्राम में डिजॉल्व हो रहा है, और इसको आपको रखना है बच्चों केजी में रखना है। यहाँ पे आप करें हंड्रेड मतलब थाउजेंड से मल्टीप्लाई करें, सॉल्व करेंगे zero point zero point five five six, ये आपके पास आंसर आ जाएगा, ये आपके पास आंसर होगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, मोलैलिटी के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आज इतना ही रखते हैं। Thank you, that's all, have a nice day.